मुरादाबाद शहर को चोरों के आतंक ने अपनी गिरफ्त में ले लिया है। खासकर सिविल लाइंस थाना क्षेत्र में चोर चोरी का ओलंपिक खेल रहे हैं। ताबड़तोड़ चोरी की घटनाओं ने पुलिस महकमे को हिलाकर रख दिया है। चोरों और पुलिस के बीच लुका छुपी जारी है। एक तरफ पुलिस बीती घटना में संलिप्त चोरों को ढूंढने में लगती है, वहीं दूसरी तरफ बेखौफ चोर चोरी की नई घटना को सफलतापूर्वक अंजाम दे फरार हो जा रहे हैं। चोर पुलिस के इस खेल से लोग अपनी संपत्ति सुरक्षा को लेकर चिंता में हैं। लोगों का पुलिस से अब विश्वास हटने लगा है और इनकी कार्यशैली पर सवालिया निशान उठने लगे हैं। आखिरकार मुरादाबाद पुलिस इतनी सुस्त क्यों हो गई है? क्षेत्र में आपराधिक घटनाओं के ग्राफ में कमी क्यों नहीं आ रही? गौरतलब है कि कोतवाली क्षेत्र में चोरी की ताबड़तोड़ घटनाओं से जहां शहरवासी परेशान थे, अब बेखौफ चोरों ने सिविल लाइंस थाना क्षेत्र में चोरी की ताबड़तोड़ घटनाओं को अंजाम देकर पुलिस की नाक में दम कर दिया है। बुधवार रात अगवानपुर नगर पंचायत क्षेत्र में मोहल्ला सादात स्थित इमामबाड़ा में लगभग 80,000 की चोरी के बाद लोको शेड स्थित चंदन नगर क्षेत्र में बृहस्पतिवार को दिन दहाड़े चोरों ने चोरी की घटनाओं को अंजाम दिया। सतर्क लोगों ने खुद ही प्रयास कर दो चोरों को दबोच लिया। लोगों का कहना है कि इस क्षेत्र में नशे और ड्रग्स के बढ़ते कारोबार और इस जाल में फंसे युवाओं द्वारा चोरी की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है।
आपका?
मेरा अरुण शर्मा नाम है।
अरुण शर्मा जी, कहाँ रहते हैं आप?
मैं यहीं चंदन नगर, आज़ाद नगर गली नंबर 1 में।
भैया क्या हुआ, पूरी घटना बताइए।
पूरी घटना, मैं अपने घर पे बाहर खड़ा हुआ था, ये स्कूटी पे बहुत तेज़ी से भागते हुए आ रहे थे। आगे एक लड़का भागता हुआ जा रहा था बहुत तेज़ी से, ये चोर चोर करके चिल्ला रहे थे। मैंने अपनी बाइक उठाई और इनके पीछे लग गया, जो रंगवा कर रहा था मेरे यहाँ पे, उसे बैठा के वहाँ से जाके अंदर जाके पटेल नगर पड़ता है ना वो, है, वहाँ पे जाके उसे दबोचा। वहाँ दबोचने के बाद में यहाँ चंदन नगर लेके आए हम लोग और माल ये रखा हुआ है आपके सामने, ये बरामद हुआ है। और लोगों के ऊपर इन्होंने ईंटें बरसाए हैं और बहुत एक बंदा है घायल हो गया है, वो कहाँ है, वो कहाँ है जो घायल हो गए, उनको चोटें आई हैं, समझे। ईंटें बरसा के ये लोग भागे हैं। एक व्यक्ति यहीं पकड़ा गया, मुझे नहीं मालूम उनका नाम कौन है जो यहाँ पे पकड़ा गया, जो ये भी नाम मैं जानता ही नहीं मैं किसी को।
कितने लोग थे ये?
भाई एक तो मैंने पकड़ा जाके इनके साथ में, और दूसरा बंदा यहाँ पकड़ रखा था पब्लिक ने, समाज ने, हमारे चंदन नगर के लोगों ने, आज़ाद नगर के लोगों ने, और सब ने बहुत अच्छा वो करा है, सपोर्ट किया है। लेकिन यह है कि यहाँ पर अक्सर चोरियाँ होती रहती हैं, रोज़ चोरियाँ हो रही हैं यहाँ पर, डेली चोरियाँ हो रही हैं किसी के घर में, क्योंकि सब लोग होते नहीं हैं घर पे, कुछ ना कुछ गायब हो रहा है। क्योंकि रेल के भी वहाँ पर चोरी हो रही है, यहाँ पर भी कॉलोनी में चोरी हो रही है, लोग हैं नहीं घरों में, काम पे जा रहे हैं, लेडीज़ें घर में हैं, जो भी कुछ हाथ लगा वो निकाल के ले गए, साइकिल लगी, बाइक लगी, जो लगा उनके हाथ में, मोटर लगा, जो भी है वो भाग लेके जा रहे हैं। ये सारे नशेड़ी हैं यहाँ के, कॉलोनी के हैं, आसपास के रहने वाले, तो वो नशेड़ी हैं।
इन लोगों पे लगाम कसनी चाहिए हमारी सरकार को, हमारे प्रशासन को, हमारे सारे जो जितने भी प्रशासन के अधिकारी हैं, जो हमारे पुलिस अधिकारी हैं, काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उन पे लगाम बहुत ज़रूरी है, नशे पे लगाम बहुत ज़रूरी है।
संभवतः चोरों के लिए सिविल लाइंस थाना क्षेत्र सेफ जोन बन गया है। मजे की बात यह है कि बेखौफ चोर पुलिस से बिना डरे घटना को अंजाम दे रहे हैं। मधुबनी सहित कई अन्य कॉलोनियों में भी लोग चोरी की वारदातों से लगातार परेशान हैं और अपने अपने घरों में देर रात तक पहरा दे रहे हैं।
मैं दोपहर में ड्यूटी पे था, मदर भी मेरी कहीं गई हुई थी, हमारे ताऊ श्राद्ध था फूफा जी का, तो वहाँ से जब आई तो देखा ये घर में हमारा ताला टूटा हुआ था, ये पूरी कुंडी उंडी सब अलग थी और ये करके तोड़ा गया था, मतलब घर में चोरी करने की कोशिश करी गई थी अज्ञात लोगों के द्वारा।
लेटेस्ट न्यूज अपडेट जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ishaan न्यूज़ नेटवर्क और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।